हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? बच्चों, मैं सुमन मैम। बच्चों, हम लोग जो है ये बसंत भाग थ्री में ये चैप्टर फोर्टीन Akbari lota पढ़ रहे थे, जिसका फर्स्ट वीडियो आप लोग देख चुके हो। ये वीडियो का सेकंड पार्ट है, तो आप लोग अपनी टेक्स्ट टेक्स्ट बुक निकाल लीजिएगा और पेज नंबर एट्टी फोर पे आ जाइए और पेंसिल भी लीजिएगा। बच्चों, तो आप लोगों ने देखा कि कैसे लाला झाऊलाल, कैसे उनको प्यास लगती है और पानी मांगने पे जब वो पानी उनको दिया जाता है उस लोटे में, जो लोटा उनको पसंद नहीं था, और उनके हाथ से छूट जाता है, और जो उन ठठेरी बाजार में उनका घर रहता है तिमंजिला, तीसरे मंजिल पे वो खड़े हैं और लोटा उनके हाथ से छूट करके किस तरह से आके उस अंग्रेज के पैर पे, बूट पे गिर जाता है और वो अपने पैर को पकड़ता हुआ झाऊलाल के घर में आंगन में आके सारी भीड़ इकट्ठी हो जाती है। और किस तरह से लाला झाऊलाल को ढाई सौ रुपये अपनी पत्नी को देने हैं, जो आज उसका अंतिम दिन था, सात दिन के अंदर देने थे, और अभी तक पैसों का इंतज़ाम नहीं हो पाया है। और उनके मित्र जो बिलवासी जी हैं उनसे उन्होंने कहा है, और आज ही बिलवासी जी आने वाले थे, तो कैसे पूरी भीड़ इकट्ठी होती है और बिलवासी जी आए हुए हैं उसी समय, और कैसे उन्होंने परिस्थितियों को संभालते हुए अपना काम बनाया अपनी बुद्धि का प्रयोग करके। तो इतना हमने देखा था बच्चों। आगे देखिए आप लोग कि पेज नंबर 84 पे, मेरी समझ में he is a dangerous lunatic, यानी यह खतरनाक पागल है। नहीं, मेरी समझ में he is a dangerous criminal, नहीं यह खतरनाक मुजरिम है। पहला जो है कि he is a dangerous lunatic, ये जो है बच्चों अंग्रेज कहता है, और नीचे वाला जो लाइन है क्रिमिनल वाली वो बिलवासी जी कहते हैं। परमात्मा ने लाला झाऊलाल की आंखों को इस समय कहीं देखने के साथ खाने की भी शक्ति दे दी होती तो यह निश्चय है कि अब तक बिलवासी जी को अपनी आंखों से खा चुके होते। क्योंकि जब उसने कहा कि ये एक खतरनाक पागल है अंग्रेज ने, तो बिलवासी जी ने उसके आंसर में क्या दिया कि नहीं, यह एक खतरनाक मुजरिम है। ऐसी जब अपने अपने लिए वो लाला झाऊलाल बात सुनते हैं तो उनकी आंखें इतनी बड़ी बड़ी हो गई और गुस्से में ऐसे ऐसे लग रहा था कि वो बिलवासी जी को खा जाएंगे कि ये मेरा मित्र है कि दुश्मन है, ये कैसे हमारे बारे में ऐसी बात कर रहा है। वे कुछ समझ नहीं पाते थे कि बिलवासी जी को इस समय क्या हो गया है। लाला झाऊलाल को समझ में नहीं आ रहा था कि इस समय बिलवासी जी को क्या हो गया, वो मेरे बारे में अंग्रेज से ऐसी बातें क्यों करते हैं, मुझे बचाने के बजाय ये मेरे बारे में उसके साथ ऐसी बात कर रहे हैं। साहब ने बिलवासी जी से पूछा, तो क्या करना चाहिए?
अंग्रेज़ ने पूछा बिलवासी जी से तो इसके लिए क्या करना चाहिए? बच्चों नेक्स्ट पेज पे आ जाओ। पुलिस में इस मामले की रिपोर्ट कर दीजिए जिससे यह आदमी फ़ौरन हिरासत में ले लिया जाए। उसने, उन्होंने कहा बिलवासी जी ने कि इसका पुलिस में तुरंत रिपोर्ट कर दीजिए जिससे ये आदमी तुरंत पुलिस की हिरासत में आ जाए। अंग्रेज़ पूछता है, पुलिस स्टेशन है कहाँ? पास ही है, चलिए मैं बताऊँ, चलिए। उन्होंने कहा, पुलिस स्टेशन कहाँ है? बिलवासी जी ने कहा, चलिए पास में ही है, मैं आपको बताता हूँ। वो कहता है, अभी चला, आपकी इजाज़त हो तो पहले मैं इस लोटे को इस आदमी से खरीद लूँ। क्यों जी, बेचोगे? मैं पचास रुपए तक इसके दाम दे सकता हूँ। अब देखो, अभी तो रिपोर्ट पुलिस में पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाने की बात हो रही थी और लाला झाऊलाल को पकड़वाने की बात हो रही थी, लेकिन अंग्रेज़ जो होते हैं ना बच्चों, वो बहुत एंशियंट चीज़ों को, जो प्राचीन चीज़ें, पुरानी चीज़ें, उसके बहुत फंड ऑफ़ होते हैं, बहुत शौकीन होते हैं, वो उन चीज़ों को देखना बहुत पसंद करते हैं, पुरानी चीज़ों को। तो उसने कहा कि पहले चलने से पहले मैं ये इजाज़त इजाज़त लेना चाहता हूँ कि मैं इस लोटे को इस आदमी से खरीद लूँ। क्यों जी, तुम बेचोगे? मैं इसका पचास रुपए दाम दे सकता हूँ। अब देखो, अब यहाँ स्टोरी, कहानी जो है बेटा दूसरी तरफ़ मोल्ड होती हुई नज़र आ रही है। अब देखो कैसी परिस्थितियों का फ़ायदा उठाया जाता है, उठाया जा सकता है अगर आदमी अपनी सूझबूझ से काम ले तो। लाला झाऊलाल तो चुप रहे, पर साहब ने पूछा, इस रद्दी लोटे के आप पचास रुपए क्यों दे रहे हैं? लाला झाऊलाल तो चुप रहे, पर साहब ने पूछा कि इस रद्दी लोटे के आप पचास रुपए क्यों दे रहे हैं? आप इस लोटे को रद्दी बताते हैं? आश्चर्य में, मैं तो आपको एक विज्ञ और सुशिक्षित आदमी समझता था। ये लाला झाऊलाल ने कहा कि आप इस रद्दी लोटे के पचास रुपए क्यों दे रहे हैं? तो वो कहता है, आप इस लोटे को रद्दी बताते हैं? आश्चर्य में, क्योंकि वो बोलता है कि मैं तो आपको एक विज्ञ विज्ञ मतलब बहुत ही बुद्धिमान और सुशिक्षित आदमी समझता था। आखिर बात क्या है, कुछ बताइए भी। जनाब अब बताता है, देखिए कैसे वो परिस्थितियों का लाभ उठाता है बिलवासी जी। वो बोलता है, जनाब यह एक ऐतिहासिक लोटा जान पड़ता है, जान क्या पड़ता है, मुझे पूरा विश्वास है। यह वह प्रसिद्ध अकबरी लोटा है जिसकी तलाश में संसार भर के म्यूजियम परेशान है। तो वो बोलता है कि ये एक ऐतिहासिक लोटा है और मुझे पूरा विश्वास है कि यह एक प्रसिद्ध अकबरी लोटा है जिसकी तलाश में संसार भर के सारे जो म्यूजियम है, संग्रहालय है, वो इसको पाने के लिए बेकरार है। अंग्रेज कहता है, यह बात? कहता है, जी जनाब, सोलहवीं शताब्दी की बात है। बादशाह हुमायूं शेर शाह से हार कर भागा था। अब वो बताते हैं कि बादशाह हुमायूं जो थे जो थे वो शेर शाह से हार कर भागे थे और सिंध के रेगिस्तान में मारा मारा फिर रहा था। जब भागे वो हार करके तो रेगिस्तान में वो मारा मारा फिर रहा था। एक अवसर पर प्यास से इसकी जान निकल रही थी और रेगिस्तान में इसको बहुत प्यास लग गई। उस समय एक ब्राह्मण ने इसी लोटे से पानी पिलाकर इसकी जान बचाई थी। उन्होंने कहा कि उसी समय एक ब्राह्मण ने इसी लोटे से इनको पानी, मतलब शेरशाह को पानी पिलाकर इनकी जान बचाई थी। हुमायूं के बाद अकबर ने उस ब्राह्मण का पता लगाकर उससे इस लोटे को ले लिया। और वो बताते हैं बिलवासी जी कि हुमायूं के बाद जो है अकबर ने जो है उस ब्राह्मण का पता लगाकर उससे इस लोटे को ले लिया। अकबर कौन बेटा? हुमायूं का बेटा। और हुमायूं किसका बेटा था? बाबर का। लोटे को ले लिया और इसके बदले में उसे इस प्रकार के दस सोने के लोटे प्रदान किए। उन्होंने कहा कि अकबर ने पता लगा करके इस लोटे को ले लिया और इसके बदले उन्होंने दस सोने के लोटे प्रदान उनको दिए। यह लोटा सम्राट अकबर को बहुत प्यारा था। अब देखो ये कैसे कहानी गढ़ रहे हैं कि ये लोटा जो है वो सम्राट अकबर को बहुत प्यारा था, इसी से इसका नाम अकबरी लोटा पड़ा, इसी से इस लोटे का नाम अकबरी लोटा पड़ा। वह बराबर इसी से वजू करता था। वजू मतलब जो पूजा पाठ होता है, जल चढ़ाया जाता है तो वजू करता था। सन सत्तावन तक इसकी शाही घराने में रहने का पता है। और वो बताते हैं कि सन सत्तावन ईस्वी तक इसको शाही घराने मतलब ऐसे मुगल साम्राज्य में जो बाबर, अकबर, हुमायूं, शेरशाह, औरंगजेब जो लोग थे, जहांगीर घराने में रहने का पता चलता है। पर इसके बाद लापता हो गया, पर इसके बाद ये लोटा ही लापता हो गया। कलकत्ता के म्यूजियम में इसका प्लास्टर का मॉडल रखा हुआ है। और उसने बोला जो कलकत्ता का म्यूजियम है वहाँ पे प्लास्टर का इसका मॉडल इसी तरह से सेम बना हुआ है। पता नहीं है लोटा इस आदमी के पास कैसे आया। अब वो बोलते हैं बिलवासी जी कि इस आदमी के पास ये लोटा कहाँ से आ गया, म्यूजियम वालों को पता चले तो फैंसी दाम देकर खरीद ले जाए। और बिलवासी जी कहते हैं अगर म्यूजियम वालों को पता चले तो इसका अच्छा दाम दे करके इसको ले जाए। देखो बिलवासी जी से उन्होंने झाऊलाल ने पैसा मांगा था तो बिलवासी जी पैसों का इंतजाम नहीं कर पाए थे और आए थे, लेकिन उन्होंने आकर के देखा कि यहाँ परिस्थितियां ऐसी हो रही हैं और अंग्रेज जो है इस लोटे को खरीदना चाह रहा है, तो उन्होंने किस तरह से बच्चों कहानी गढ़ करके इसकी ऐतिहासिक एक घटना बताया और उस लोटे का दाम उन्होंने बढ़ाया। आगे देखिए, टर्न योर पेज. इस विवरण को सुनते सुनते साहब की आंखों पर लोभ और आश्चर्य का ऐसा प्रभाव पड़ा कि वे कौड़ी के आकार से बढ़कर पकौड़ी के आकार की हो गई। मतलब जब ये कहानी सुने तो सुनते सुनते उसकी बेटा जो आंखें छोटी से पकौड़ी मतलब बहुत बड़ी हो गई। उसने बिलवासी जी से पूछा तो आप इस लोटे का क्या करिएगा? अंग्रेज ने पूछा कि आप इस लोटे का क्या करिएगा? मुझे पुरानी और ऐतिहासिक चीजों के संग्रह का शौक है। और बिलवासी जी ने कहा कि मुझे जो पुरानी चीजें और ऐतिहासिक चीजें हैं उसके संग्रह मतलब इकट्ठे करने का बहुत शौक है। मुझे भी पुरानी और ऐतिहासिक चीज़ों के संग्रह करने का शौक है। अंग्रेज़ ने बोला बोला कि मुझे भी ऐतिहासिक चीज़ों को इकट्ठा करने का बहुत शौक है। जिस समय यह लोटा मेरे ऊपर गिरा था, उस समय मैं यही कर रहा था। उस दुकान से पीतल की कुछ पुरानी मूर्तियाँ खरीद रहा था। अंग्रेज़ ने बोला कि जिस समय ये लोटा मेरे ऊपर गिरा, उस समय मैं उस बर्तन के बाज़ार में, ठठेरी बाज़ार में खड़े होकर कुछ पीतल की पुरानी पुरानी मूर्तियाँ खरीद रहा था। जो कुछ हो, लोटा मैं ही खरीदूँगा। अब अंग्रेज़ ने क्या कहा, कुछ भी हो जाए, पर ये लोटा तो मैं ही लूँगा। देखो, जिस लोटे का एक भी पैसे दाम नहीं और कैसे बिलवासी जी ने बच्चों परिस्थितियों का लाभ उठा करके सारी स्थिति को वो भांप गए और उस लेट, लोटे की कीमत इतनी वो बढ़ा देते हैं। वाह, आप कैसे खरीदेंगे? मैं खरीदू, खरीदूँगा, यह मेरा हक है। बिलवासी जी कहते नहीं, आप नहीं खरीदेंगे, इसे मैं खरीदूँगा। हक है, ज़रूर हक है। यह बताइए कि उस लोटे के पानी से आपने स्नान किया है या मैंने? अंग्रेज़ बोलता है कि आप ये बताइए पहले किसका हक बनता है। उस लोटे के पानी से उस लोटा तो मेरे ऊपर गिरा और मुझे स्नान करवाया, आपको तो स्नान करवाया नहीं, तो हक किसका करता बनता है? स्नान किया या मैंने? तो बिलवासी जी कहते आपने। वह आपके पैरों पर गिरा या मेरे? बिलवासी जी कहते आपके। अंगूठा उसने आपका भुरता किया या मेरा? बिलवासी जी ने किया कहा आपका, इसीलिए उसे खरीदने का हक मेरा है। कहता है इसलिए उसे खरीदने का हक मेरा है। यह सब बकवास है, दाम लगाइए, जो अधिक दे वह ले जाए। बिलवासी जी ने कहा ये सारी बातें बकवास हैं, आप पहले दाम लगाइए, जो सबसे अधिक पैसा देगा वही इस लोटे को ले जाएगा। यही सही, अंग्रेज़ ने कहा यही सही, आप इसका पचास रुपए लगा रहे थे, मैं सौ देता हूँ। देखो जरा, बिलवासी जी ने कहा कि आप पचास लगा रहे थे तो मैं इसका सौ रुपए देता हूँ। तो अंग्रेज़ कहता है मैं डेढ़ सौ देता हूँ। तो बिलवासी जी कहते हैं मैं दो सौ देता हूँ इसका। तो वो बोलता है अजी मैं ढाई सौ देता हूँ। देखो वो कैसे उस परिस्थिति में कैसे किस तरह से उस लोटे की कीमत बढ़ती है बच्चों। वो बोलते हैं अजी मैं ढाई सौ देता हूँ। यह कहकर बिलवासी जी ने ढाई सौ के नोट लाला झाऊलाल के आगे फेंक दिए। यह कहकर, बेटा ये ढाई सौ देता हूँ, ये बिलवासी जी ने कहा। यह कहकर बिलवासी जी ने ढाई सौ का नोट लाला झाऊलाल के सामने फेंक दिया, क्योंकि लोटा तो उसी का था। ढाई सौ रुपया ये बिलवासी जी ने बोला दाम लगाया था। अब साहब को भी ताव आ गया, साहब मतलब उस अंग्रेज़ को भी ताव आ गया। उसने कहा आप ढाई सौ देते हैं तो मैं पांच सौ देता हूं, अब चलिए। अब देखो उसको तो जोश, बिलवासी जी वही चाह रहे थे कि वो जोश में आकर के इसका ज्यादा दाम लगाए, और उसने बोला आप ढाई सौ देते तो मैं इसका पांच सौ देता हूं, अब चलिए। बिलवासी जी अफसोस के साथ अपने रुपए उठाने लगे। बिलवासी जी ने अफसोस के साथ अपने ढाई सौ रुपए उठाने लगे, मानो अपनी आशाओं की लाश उठा रहे हो। आशाओं की लाश उठाना बच्चों ये जो है मुहावरा है।
कि लाश उठा रहे हो। साहब की ओर देखकर उन्होंने कहा, लोटा आपका हुआ। फिर बिलवासी जी ने अंग्रेज़ की तरफ़ देख करके कहा, नेक्स्ट पेज पे बच्चों, कि लोटा आपका हुआ, ले जाइए, मेरे ढाई सौ से अधिक नहीं है। उन्होंने कहा कि मेरे पास ढाई सौ से अधिक पैसे नहीं है। यह सुनना था कि साहब के चेहरे पर प्रसन्नता की कूची गिर गई और यह सुनकर ही कि मेरे पास अब ढाई सौ से अधिक नहीं है, साहब मतलब अंग्रेज़ के चेहरे पे बेटा प्रसन्नता की कूची मतलब कि प्रसन्नता, एकदम प्रसन्नता झलकने लगी। उसने झपट कर लोटा लिया और बोला, अब मैं हंसता हुआ अपने देश लौटूँगा। अंग्रेज़ कहता है लोटा लेकर के, अब मैं हँसते हुए अपने देश जाऊँगा। मेजर डगलस की डिंग सुनते सुनते मेरे कान पक गए थे। उसके यहाँ उसके पड़ोसी थे मेजर डगलस। वो हमेशा बड़ी बड़ी डींगे मारता था कि मेरे पास ये ऐतिहासिक चीज़ है, ये ऐतिहासिक चीज़ है। तो वही वो बोलता है कि उसकी डींगे सुन सुनकर मेरे कान पक गए थे। बेटा कान पक जाना मतलब परेशान हो उठना, ये भी मुहावरा है। मेजर डगलस कौन है? बिलवासी जी पूछते हैं। अंग्रेज़ कहता है, मेजर डगलस मेरे पड़ोसी हैं, पुरानी चीज़ों के संग्रह करने में मेरी उनकी होड़ रहती है। गत वर्ष ये हिंदुस्तान आए थे और यहाँ से जहांगीरी अंडा ले गए थे। आ, बताता है वो अंग्रेज़ कि पिछले साल जो है वो हिंदुस्तान आए थे और यहाँ से जहांगीरी अंडा लेकर के वो गए थे। तो वो बोलता है, जहांगीरी अंडा? देखो क्वेश्चन मार्क लगा है। अंग्रेज़ कहता है, हाँ जहांगीरी अंडा। मेजर डगलस ने समझ रखा था कि हिंदुस्तान से वे ही अच्छी चीज़ें ले सकते हैं। वो बोलता है कि मेजर डगलस ने ऐसा सोचा कि वही हिंदुस्तान से अच्छी चीज़ें ले सकते हैं। जहांगीरी अंडा, मैं तो अकबरी लोटा लेकर के अब जाऊँगा। पर जहांगीरी अंडा है क्या? उन्होंने पूछा कि जहांगीरी अंडा है क्या? आप जानते होंगे कि एक कबूतर ने नूर जहाँ से जहांगीर का प्रेम करवाया था। वो बोलता है कि आप जानते हो कि एक कबूतर जो है, नूर जहाँ बेटा, वो जहांगीर की वाइफ थी, बीबी थी, नूर जहाँ से जहांगीर का प्रेम करवाया था वो कबूतर। और जहांगीर के पूछने पर कि मेरा एक कबूतर तुमने कैसे उड़ जाने दिया, तो नूर जहाँ ने उसके दूसरे कबूतर को उड़ाकर बताया था कि ऐसे। <laughs> जहांगीर ने पूछा था कि तुमने मेरा एक कबूतर कैसे उड़ जाने दिया, तो जहांगीर, नूर जहाँ जो थी, जो दूसरा कबूतर था उसको उड़ा करके बोली ऐसे। उसके इस भोलेपन पे जहांगीर दिलोजान से निछावर हो गया और उसके ये बताने के तरीके पे दूसरा जो उसने इतने निर्दोषता से उस कबूतर को उड़ाया था बेटा, इतना इनोसेंट तरीके से कि जहांगीर का दिल नूरजहां के ऊपर आ गया। उसी क्षण से उसने अपने को नूरजहां के हाथ कर दिया और उसी क्षण जो है आ, ये जहांगीर ने नूरजहां को के हाथों में अपने आप को सौंप दिया, मतलब उससे शादी हो गई। कैसे नूरजहां और जहांगीर का प्यार हुआ था उस कबूतर के अंडे से, उसकी कहानी वो बता रहा है। कबूतर का यह एहसान वह नहीं भूला, उसके एक अंडे को बड़े जतन से रखा और कबूतर का ये एहसान जो है जहांगीर ने नहीं भूला और उसका अंडा जो था उसको बड़े जतन से उसने रखा। एक बिल्लौर की हांडी में वह उसके सामने टंगा रहता था। बिल्लौर की हांडी, बेटा बिल्लौर जगह का नाम है, उसकी हांडी में वो अंडा रख करके जहांगीर के सामने टंगा रहता था। बाद में वही अंडा जहांगीरी अंडा के नाम से प्रसिद्ध हुआ और बाद में वो अंडा जो है वो जहांगीरी अंडा के नाम से प्रसिद्ध हुआ। उसी को मेजर डगलस ने पारसाल दिल्ली में एक मुसलमान सज्जन से तीन सौ रुपए में खरीदा था। वही बोलता है कि उसी से मेजर डगलस जो है जब दिल्ली आए थे लास्ट ईयर, पारसाल मतलब लास्ट ईयर, तो एक मुसलमान सज्जन से इन्होंने तीन सौ रुपए में वो जहांगीरी अंडा खरीदा था। तो <laughs> बिलवासी जी कहते यह बात, हाँ, पर अब मेरे आगे दून की नहीं ले सकते। अब वो बोलते हैं ना कि मेरे आगे अब वो दून मतलब इससे ज्यादा नहीं ले सकते। मेरा अकबरी लोटा उनके जहांगीरी अंडे से भी एक पुश्त पुराना है। उन्होंने बोला कि मेरा जो ये अकबर जहाँ अकबरी लोटा है ये तो उनके जहांगीरी अंडे से भी एक पुश्त पुराना है। इस रिश्ते से तो आपका लोटा उस अंडे का बाप हुआ। <laughs> वो बोलते हैं इस रिश्ते से आपका जो लोटा है उस अंडे का क्या हुआ, बाप हुआ, क्योंकि लोटा ज्यादा पुराना है। साहब ने लाला झाऊ लाल को पांच सौ रुपए देकर अपनी राह ली और लाला झाऊ लाल को बेटा ये साहब जो अंग्रेज था वो पांच सौ रुपए दे करके वो चला गया। पुलिस उलिस की बात सब खत्म हो गई क्योंकि उसको इतना पुराना लोटा मिल गया। लाला झाऊलाल का चेहरा इस समय देखते बनता था क्योंकि लाला झाऊलाल को तो बच्चों अपनी वाइफ को ढाई सौ रुपए देने थे और वो जो जो उनके स्वाभिमान पे बन पड़ा था। और कहाँ उन, उन्होंने ढाई सौ रुपए के लिए बिलवासी जी से कहा था और कहाँ बिलवासी जी ने परिस्थितियों का लाभ भाप करके जान करके उसी लोटे का लोटे का पाँच सौ रुपया दिलवा दिया। तो अब लाला झाऊलाल का चेहरा तो देखते ही बनता था, जान पड़ता था कि मुंह पर छह दिन की बढ़ी हुई दाढ़ी का एक एक बाल मारे प्रसन्नता के लहरा रहा है, क्योंकि बेटा छह दिन से उन्होंने अपनी दाढ़ी नहीं, सेविंग नहीं किया था झाऊलाल ने चिंता के मारे। तो दिन उनके मुंह पे जो बढ़ी हुई दाढ़ी थी, एक एक बाल दाढ़ी का ये बता रहा था, प्रसन्नता के साथ टर्न your page बच्चों लहरा रहा था। उन्होंने पूछा, बिलवासी जी मेरे लिए ढाई सौ रुपया घर से लेकर आए, पर आपके पास तो थे नहीं। उन्होंने पूछा कि बिलवासी जी मेरे लिए ढाई सौ रुपया घर से लेकर आप आए, पर आपके पास तो थे नहीं।
इस भेद को मेरे सिवाय मेरा ईश्वर ही जानता है, आप उसी से पूछ लीजिए, मैं नहीं बताऊंगा। बिलवासी जी ने कहा बच्चों कि ये जो भेद है ढाई सौ रुपए का, मेरे सिवाय मेरा ईश्वर ही जानता है, आप उसी से पूछ लीजिए, मैं कुछ नहीं बताऊंगा। बिलवासी जी ने उसे कुछ बच्चों बताया नहीं, क्योंकि उसने बोला कि आपके पास तो थे नहीं पैसे, तो आप मेरे लिए ढाई सौ रुपए लेकर घर से आए, पर वो लेके आया था कि नहीं आया था, जरूर आया था। अब उसकी बात आगे आती है बच्चों, इसीलिए बिलवासी जी ने लाला झाऊलाल को कुछ नहीं बताया। वो सिर्फ ये कहता है कि ये जो ढाई सौ रुपए का भेद है, ये सिर्फ मेरे सिवा मेरा भगवान ही जानता है और कोई तीसरा नहीं, दूसरा नहीं जानता है। आप उसी से पूछ लीजिएगा, मैं नहीं बताऊंगा। पर आप चले कहाँ, अभी मुझे आपसे काम है दो घंटे तक। उन्होंने बोला आप कहाँ चले, अभी आपसे मुझे दो घंटे तक काम है। दो घंटे तक? देखो क्वेश्चन वन, हाँ और क्या, अभी मैं आपकी पीठ ठोकर शाबाशी दूंगा। वो बोले कि अभी मैं आपकी पीठ ठोकर शाबाशी दूंगा, एक घंटा इसमें लगेगा, फिर गले लगाकर धन्यवाद दूंगा, एक घंटा इसमें लगेगा। क्योंकि इतने खुश थे बच्चों कि जिस लोटे का कभी जिंदगी में झाऊलाल ने पाँच सौ रुपए देखा नहीं था और जो कौड़ी के दाम का लोटा था और उसका पाँच सौ रुपए दिलवा दिया। इसीलिए वो बोलता है कि अभी मैं आपकी पीठ ठोकर शाबाशी दूंगा, उसमें एक घंटा लगेगा, फिर गले लगाकर धन्यवाद दूंगा, उसमें एक घंटा लग जाएगा। तो वो बोलता है अच्छा पहले पाँच सौ रुपए गिनकर सहेज लीजिए। फिर बिलवासी जी कहते हैं अच्छा लो ये पाँच सौ रुपए और गिन करके पहले सहेज लो, अपने पास रख लो। रुपया अगर अपना हो तो उसे सहेजना एक ऐसा सुखद मनमोहक कार्य है कि मनुष्य उस समय सहज में ही तन्मयता प्राप्त कर लेता है। उसने बोला बेटा देखो ये लेखक कहता है अन्नपूर्णानंद जी कि अगर रुपया पैसा अपना होता है तो उसे सहेजना एक सुखद अनुभव देता है बेटा, एक सुखद शांति और एक जो खुशी प्राप्त होती है, वो ऐसा लगता है कि मनुष्य उस समय सहज रूप में बड़ी तन्मयता से उसे प्राप्त कर लेता है। बच्चों लाला झाऊलाल ने अपना कार्य समाप्त करके ऊपर देखा और लाला झाऊलाल जो थे अपना काम पूरा करके ऊपर देखें, पर बिलवासी जी इस बीच अंतर्धान हो गए। और इसी बीच जो है बिलवासी जी ऊपर वो देखे, इसी बीच बिलवासी जी अंतर्ध्यान हो गए। अंतर्ध्यान मतलब कि वो थोड़ी अंतर्ध्यान मतलब अपने अंदर के ध्यान में वहीं खड़े थे। अंतर्ध्यान मतलब कि उन्होंने कौन सा कार्य किया था ढाई सौ रुपए इनको देने के लिए, अपने दोस्त को देने के लिए क्या किया था, उसी सोच में वो आदमी डूब गया। देखो वो बताते हैं कि उस दिन रात्रि में बिलवासी जी को देर तक नींद नहीं आई। बिलवासी जी को भी नींद नहीं आई कि अरे मैं अपने दोस्त को क्या मुंह दिखाऊंगा, मैंने उससे वादा तो किया है कि मेरे पास पैसे नहीं है लेकिन मैं पैसे का इंतजाम कर दूंगा। वे चादर लपेटे चारपाई पे पड़े रहे और चादर लपेट कर चारपाई पे उस दिन वो पड़े रहे।
एक बजे वे उठे, एक बजे रात को, एक बजे मतलब रात में वे एक बजे उठे, धीरे, बहुत धीरे से अपनी सोई हुई पत्नी के गले से उन्होंने सोने की वह सिकड़ी निकाली जिसमें एक ताली बंधी हुई थी। सोने की चेन उनकी वाइफ ने पहना था और उस चैन में बच्चों वो अपने बक्से की, अपने संदूक की ताली उसमें चाबी जो थी बंधी हुई थी। फिर उसके कमरे में जाकर उन्होंने उस ताली से संदूक खोला और धीरे से उनके गले में से बच्चों वो ताली निकाला और ताली जाकर के वो संदूक खोला और उसमें ढाई सौ के नोट ज्यों के त्यों रख कर उन्होंने उसे बंद कर दिया। और फिर ढाई सौ, वो ढाई सौ रुपए का नोट अपनी बीबी के संदूक में से ही निकाले थे, निकाल करके ले गए थे, लेकिन फिर वो ला करके उसे ज्यों की त्यों उन्होंने उसमें बंद कर दिया। फिर दबे पांव लौट कर ताली को उन्होंने पूर्ववत अपनी पत्नी के गले में डाल दिया। और फिर जो है वो पत, अपनी पत्नी के गले में बच्चों वो ताली लाके दोबारा फिर से उन्होंने डाल दिया। इसके बाद उन्होंने हंसकर अंगड़ाई ली और हंस, जब उन्होंने अपनी पत्नी के गले में वो ताली डाल दिया और पत्नी जगी नहीं, तब वो हंस करके अंगड़ाई ली। दूसरे दिन सुबह आठ बजे तक चैन की नींद सोए और दूसरे दिन जो है बच्चों सुबह आठ बजे तक वो चैन की नींद सोए। क्योंकि देखो वो ढाई सौ रुपये नोट जो है बच्चों, ये थोड़े फ्लैशबैक में स्टोरी चली है, फिर उस दिन की स्टोरी चली है, अंतर ध्यान हो गए, मतलब वो सारी बातें वो उनके ध्यान में आती हैं कि कैसे वो गए और उनको देर रात तक नींद नहीं आ रही थी। फिर वो चादर लपेटे पड़े रहे बच्चे, फिर धीरे से उठे, फिर अपनी पत्नी के गले से चाबी निकाले और जा कर के उसमें संदूक उन्होंने खोला और जहाँ से वो ढाई सौ रुपये उठाए थे, अब जब झाऊलाल के यहाँ गए थे तो ढाई सौ रुपये लेके गए थे, इसी तरह संदूक में से अपनी पत्नी के चुरा करके वो ले गए थे बिना बताए। और जब उन वहाँ पे गए, उन्होंने देखा कि लोटा का और अंग्रेज का ऐसा सारी कहानी रच गई है। फिर उन्होंने उस लोटे का किस तरह से परिस्थितियों का लाभ उठा करके बच्चों पाँच सौ रुपये भी दिलवा दिए। और फिर उन्होंने पूछा कि क्यों आपके पास तो पैसे नहीं थे, आप पैसे कहाँ लेकर के आए हैं? तो उन्होंने बोला ना कि आप इस भेद को मेरे सिवा मेरा ईश्वर ही जानता है, आप उसी से पूछ लीजिएगा। और वो अंतर ध्यान हो गए थे। और फिर आ करके बेटा उन्होंने ज्यों का त्यों वो रुपया जो है अपनी पत्नी के गले से चाबी निकाल करके और ले जाके संदूक में ज्यों का त्यों रख दिया। और फिर उनको उन्होंने चैन की नींद की सांस ली, उंगली बच्चों। और दूसरे दिन बहुत चैन से नींद में, गहरी नींद तक वो आठ बजे तक सोते रहे और उनको शांति मिली। भगवान ने उनकी इज्जत भी रख दी और उनके दोस्त का मान भी रह गया बच्चों। और इसमें ये दिखाया गया है कि आदमी कैसे परिस्थितियों का फायदा उठाता है, इसमें यही अन्नपूर्णानंद जी ने बताने का प्रयास किया है बच्चों कि दूसरे व्यक्ति को नीचा दिखाने के लिए व्यक्ति कुछ भी कर सकता है। ये लाला झाऊलाल का बेढंगा लोटा किस तरह से बच्चों ये ऐतिहासिक लोटा एक ऐतिहासिक लोटा बन गया और अंग्रेज़ ने उसे अपने संग्रहालय का अंग बनाया। ये रही बच्चों आप लोगों की कहानी। ये चैप्टर अब पूरा होता है। आशा करती हूँ कि आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आ गया होगा और कुछ भी डाउट होगा तो लाइव सेशन में हम इसको क्लियर कर देंगे बच्चों। धन्यवाद।